कर स्वागा चाव जुरार लै मेरो चयानल मा आजा मा आर फ्रायर मा क्रिस्पी पटेटो वेजेस कस statue बनावने ता यह देखावना जा ले चौझ मैं लिए दुटा आलू लिएको छुँ मैं लाई यो इस्कीन निकालने छुँ आलूको इस्कीन संगाई पनी पोटेटो वोजेश बनाई चा तरह मैं ले चाई यो बोकरा निकालने परे आलू आणी चीटो पनी ऊँचा तेल माँ पकारा खानो बनदा बोरू एर फ्रायर माँ ड्राइ पनी ऊँचा तेल एर बनी ऊँचा तेल बनी ऊदेना एल प्लाई पनी एकदम राम्परो गरने आ इसले मोवाबाय उटेशा आईज मां कातने चुछ इत्ती को चाना बनाउनो बयो बनी ठेकें उन्चा पतला पतला चाना बनाउनो पर्षा अलू काटे रहेड़ी वैसागे गछा वैसले मा मैरिनेट गरना जान दैचु आसापे थो लागारा आम रहेड़ी चलाउनु पर्सल चलाआरा एक चीन छोड़ दीनो वला लगबग 5 मिनेड जाती पाकियो मर्मसाला सबै राम्रो समाले लावुष यो आलू मेरिनेट बखो पांच मिनेट बई शकेको छा अब एसलाइ मा यो यहां गार्मा लगारा पकाउने छू तेल चाय माईले अगिनी लगाई शकेको छू एसलाइ देरे लोड को ने न बनावनो ला अजोरा रुसांगा ठूलो एयर फ्रायर चाबाने ता निके नी जानचा तार मेरोच याली सान बखो कारां ले मा इसलाइ दूई चोटी जाती पकाउने छू माईले यहां लगाई इसलाइ यहां लगाई सके पेशी यू माईले 400 डिग्री मा टनान गरेगो छू यह नोला यह फोरान डिग्री ओ इसलाइ मा आट ली 10 मिनेट जाती पकाने चू यह 10 मिनेट वायो तेखनो ला यह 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 फ्रायर माई आलू पाकेको दोस मिनेट जाती बई सगया चाहां माय निकाला चो पस्तो वायो ओ यह नोस्ता मायले 2 मिनेट पकाने लाए यह इस तो माध्य पा लगा रा फेरी 10 मिनुर जाती पकाम ने चुँ एक खेपको ता पाकी सको यो दोस्रो पटक एयर फ्रायर मा लगा को यो आलूप नी पाके रा एकदमे रेडी बही सकेगो छा ये नुस्त कस्तो राम बगर पाको पाको पटेटो वाई जेश एकदमे खाना को लागी रेडी बह पाके को चा अजूर अरूले पिनी यो गारमग बनार खाना सक्नो ने चा यो एकदमे बनाउना सजी लो आनी खाना को लागी मिठोपनी येदी आजाको मेरो रेजीपी मन परे मां शियर गर्ना ना बूलनो ला आनी मेरो चैनली लाइप लाईक आनी सब्सक्राइब की कर दो कर दो हैं और वाइब खार कर दो कर दो है टूना है